आज मैं आपको दिखाऊंगा एक ऐसा इंग्रेडिएंट जो कि सुपर फूड है। कई लोग इसको जानते हैं, कई लोगों को इसके बारे में शायद नहीं पता। ये है moringa, moringa के पत्ते, जिसे हम सौंजना भी कहते हैं। और ये साउथ में काफ़ी इस्तेमाल होता है, बंगाल में भी काफ़ी इस्तेमाल होता है। ड्रमस्टिक जो सांबार में जाती है वो इसी पेड़ का फल होता है। और जो सौंजने के फूल होते हैं उसकी सब्जी भी बनती है। और बेस्ट रहता है moringa Leaves का पराठा। हाल फिलहाल में मोदी जी ने काफ़ी पॉपुलर कर दिया है moringa को और moringa के पराठे को। तो आज वही रेसिपी हम रिक्रिएट करेंगे। चलिए बनाते हैं moringa paratha. देखिए, moringa paratha बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए आटा, राइट? और जो moringa paratha आज हम बनाएंगे उसे मैं सर्व करूंगा गार्लिक चटनी के साथ। लेकिन सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, वो नहीं भूलना आपने, ठीक है? moringa के पराठे को बनाने के लिए हमें चाहिए moringa Leaves. ये इसके ताज़े पत्ते हैं जिन्हें हमने धो कर रखा है। इसे हम रफली चॉप कर लेंगे, ठीक जैसे मेथी काटते हैं बिल्कुल वैसे। देखिए, जो moringa है उसके पत्ते, उसके फूल, उसका फल, उसकी जड़, सब कुछ इस्तेमाल होता है और इसे कहते हैं सुपर फूड। ये जो आप पत्ते देख रहे हैं ना, इनके अंदर Vitamin C की मात्रा काफी ज्यादा होती है। और आप सब तो जानते ही हैं कि Vitamin C हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ इन पत्तों के काफ़ी मेडिसिनल यूजेस भी हैं। ये आ, अगर आपको कोई चोट लग जाती है, हील करना है बॉडी ने आपको, तो ये क्विकली हील करती है अगर आप moringa खाते हैं। आ, आपका जो ब्लड प्रेशर है उसको रिड्यूस करती है। कहते हैं कि हार्ट जो हार्ट से रिलेटेड डिजीजेज होती है जैसे ब्लॉक्ड आर्टरीज, उसको कंट्रोल करता है। सो ऑल इन ऑल बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद ये इंग्रेडिएंट है। तो ये moringa के पत्ते गए आटे के अंदर, ये आटा और ये moringa. इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा बेसन, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, चॉप्ड अनियंस, बारीक कटी हुई अदरक, थोड़ा कुटा हुआ धनिया, थोड़ा सा जीरा, स्वाद अनुसार नमक और हल्दी। इसमें हम डालेंगे पानी और इसे अच्छे से गूंद लेंगे।
हमें एक स्टिफ डो यानी कि थोड़ा सा सख्त आटा गूंदना है। Moringa के जो पत्ते होते हैं ना, जब आप जैसे घर पर दाल बना रहे हैं, चना दाल बना रहे हैं, या फिर आप पुलाव बना रहे हैं, या फिर कोई सब्जी बना रहे हैं जैसे लौकी की सब्जी, इन सब के साथ आराम से डाल सकते हैं। इनके पत्तों का कोई बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट फ्लेवर नहीं होता, इसलिए किसी भी सब्जी या दाल के अंदर या चावल के अंदर इंटरफेयर नहीं करते, बट अपने benefits देते हैं, न्यूट्रिशनल benefits. तो Moringa को अपने डेली खाने के अंदर मिलाएं अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। ये एक आसान तरीका है। एंड बेस्ट इज, अगर आपके आसपास अगर खुला मैदान है कहीं पर, या आसपास जो अगर कोई बगीचा है, तो वहाँ पर इसका छोटा सा पौधा या बीज लगा दें और कुछ ही साल के अंदर ये पेड़ बन जाएगा और आप ही को नहीं सबको फ़ायदा देगा। It's important कि हम लोग खाना जो है हमारा जो पौष्टिक है उसे करीब करीब ही अपने घर के आसपास ही उगाएं। और इसमें उगाने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगती, एक बार पौधा जम गया कुछ ही सालों में पेड़ बन जाता है अपने आप। A dash of oil. Dough तैयार है, इसे देना है 10 मिनट का रेस्ट। जब तक ये रेस्ट करेगा हम बनाएंगे गार्लिक चटनी। लहसुन की चटनी बनाने के ना एक नहीं अनेक तरीके हैं और सभी बढ़िया है। मेरा जो आज का तरीका है सिंपल सा है। इसमें जाएगा थोड़ा सा ऑयल, ऑयल गर्म करना है और लहसुन के साथ एक और स्ट्रॉन्ग फ्लेवर हींग, वो बढ़िया लगता है। थोड़ा सा जीरा छोंकना है इसमें, ज़रा सा कड़ी पत्ता। लहसुन की चटनी के अंदर लहसुन बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली लहसुन बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, तो हमें बहुत ज़्यादा लहसुन की ज़रूरत नहीं है। थोड़े से ही एक काफ़ी अच्छा पंजेंट इसके अंदर फ्लेवर आएगा। लहसुन को हम भूनेंगे, लेकिन इतने थोड़े लहसुन का ऑब्वियसली बात है कि चटनी कैसे बनेगी, इसको एक कुछ बेस चाहिए। तो बेस जो आएगा वो आएगा कश्मीरी लाल मिर्च का। यह है कश्मीरी लाल मिर्च जिसे हमने भिगो कर रखा है। इसे जब पीसेंगे तो एक अच्छा आ, पेस्ट या बॉडी देगा। एट the same time क्योंकि ज़्यादा तीखी तो होती नहीं, तो एक बढ़िया टेस्ट ऑफ फ्लेवर देगा। ये भीगी हुई है, बढ़िया।
इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। नाउ इसमें तीखा है तो थोड़ा सा मीठा, स्वीट चिली जिसे हम कहते हैं, वो वाला फ्लेवर देंगे थोड़ा गुड़ डाल के। और क्योंकि इसके अंदर मीठा है तो खट्टा तो बनता ही है। तो देखा, खट्टा मीठा तीखा, साथ में गार्लिक चटनी तैयार। आप चाहें तो इसमें विनेगर भी डाल सकते हैं, आप चाहे तो इसके अंदर इमली का गूदा भी डाल सकते हैं, वो भी बढ़िया फ्लेवर देता है, अगेन बॉडी भी एक अच्छी देता है। इसमें हम डालेंगे सॉल्ट और इसे पकाएंगे जब तक कि गुड़ जो है वो मेल्ट ना हो जाए। पानी को थोड़ा रिड्यूस करेंगे। बहुत ही बढ़िया चटनी बनती है, खट्टी मीठी तीखी, और लहसुन का जो स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है वो थोड़ा सा वेल राउंडेड हो जाता है भूनने की वजह से। There you go. Gas को करेंगे बंद और इसे थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद इसे पीसेंगे, इसे भर लेंगे। नाइस, चटनी तैयार। ये रही हमारी लहसुन की चटनी। ट्रस्ट मी, ये एक ऐसी चटनी है आप एक बार खाएंगे बार बार खाएंगे। और जस्ट इन केस आपको इसकी लाइफ बढ़ानी है तो पीसने के बाद थोड़ा सा इसको आप भून सकते हैं ताकि इसका जो पानी है वो थोड़ा और सूख जाए, गाढ़ी हो जाए। एक बार वैसे आपने कर लिया तो हफ्ता दस दिन ये चटनी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। इस सूरत में जैसा भी हमने बनाई है, दो से तीन दिन में आप इसे कंज्यूम कर सकते हैं। हॉट, स्वीट, स्पाइसी, सार एंड गार्लिकी। ये है अपना डो, इसे रेस्ट मिल गया। अब इसके हम पेड़े काटेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा, पेड़ों को हम इस तरीके से रख देंगे। ऑलराइट, सो थोड़ा सा सूखा आटा और इसे हम बेल लेंगे। इस पे लगाएंगे थोड़ा सा घी, थोड़ा सा सूखा आटा और इसे हम फोल्ड करेंगे ऐसे और ऐसे। थोड़ा सा घी उस पे और ऐसे। तैयार।
एक बार फिर बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया पराठा बनता है। आप इसे चटनी के साथ खा सकते हैं, रायते के साथ खा सकते हैं, लस्सी के साथ इसे खा सकते हैं, या सब्जी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा, ये तैयार। अब इसे हम बेल लेंगे। चौकोर शेप में इसे हम ऐसे फैला लेंगे। लुक एट दिस, कितना खूबसूरत लग रहा है। ये जाएगा गर्मा गर्म तवे पे। लगाएंगे हम थोड़ा सा घी, घी में बढ़िया बनता है। There you go. बनने को तो ऑयल में भी बन जाता है, बट घी घी है। अरे वाह, क्या बढ़िया पराठा निकला है, ब्यूटीफुल करारा। मेक श्योर साइड्स को हम प्रेस कर दें ताकि चारों तरफ से इवनली ये पके। पराठा तैयार। Look at that, steaming hot paratha, moringa paratha तैयार। बाकी को भी ऐसे ही तैयार कर लेते हैं। ये तैयार है। पराठे को रखेंगे इधर। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। अरे वाह यार, भूख बढ़ गई। moringa paratha, साथ में गार्लिक चटनी, टान। चलिए चलते हैं अब टिप्स एंड ट्रिक्स की तरफ, जहां पर हम जानेंगे कि moringa paratha बनाते वक्त किन बातों का ध्यान रखना है। At the same time moringa के क्या-क्या फायदे हैं। देखिए, जब भी हम पराठा बनाते हैं, चाहे वो moringa का है या फिर आलू का है, जो डो है पराठे का हमेशा स्टिफ यानी कि थोड़ा सा हार्ड गूंदा जाता है। पराठे को गूंदने के बाद पाँच से दस मिनट का रेस्ट ज़रूरी है। उसके बाद जब हम पेड़े काटते हैं उसके बाद और पाँच मिनट का रेस्ट ज़रूरी है। ऐसा करने से बेलने में आसानी होती है। moringa को आप काट कर पराठे में डाल सकते हैं, ताज़े पत्ते। अगर आप चाहें तो moringa को ड्राई करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। moringa के पत्तों को सुखाना आसान है। आप चाहें तो उसे धूप में सुखा सकते हैं, छाँव में सुखा सकते हैं, आप चाहें तो उसे ओवन में सुखा सकते हैं। और एक बार वो सूख जाते हैं उसको आप एयरटाइट कंटेनर में रखेंगे, चार से छः महीने तक उनकी ताजगी या उनके जो अच्छे न्यूट्रिएंट्स हैं वो बरकरार रहेंगे। आप चाहें तो इसी moringa के पत्तों की चाय भी बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल है। ड्राइड लीव्स को लेना है, उबलते पानी में डालना है, दो मिनट का वक्त दीजिए, उसे रेस्ट दीजिए, छान लीजिए और आपकी moringa टी तैयार। moringa एक सुपर फूड है जैसे मैंने आपको बताया, और उसके जो खासकर पत्ते हैं उनके अंदर काफ़ी पोषण होता है। जैसे कि उसमें calcium होता है, स्किन के लिए अच्छा है, हेयर के लिए अच्छा है, आपके बीपी को कंट्रोल में रखता है। और जो moringa है उसके पत्ते, उसके फूल, उसका फल, उसकी जड़, उसकी जो बाहर की खाल यानी कि बार्क है, वो सब इस्तेमाल होती है। इसीलिए अगली बार अपने दाल में, पुलाव में, सब्जी में, पराठे के अंदर बेहिचक moringa के पत्तों का इस्तेमाल कीजिए।